हाँ तो बच्चों, मैं डॉक्टर भावना शर्मा, हिंदी विभाग, राजकीय कन्या महाविद्यालय बारां, थर्ड ईयर की छात्राओं के लिए। अभी तक अपन ने आधुनिक काल में उसका नामकरण, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, इन सब का अध्ययन किया। आज हम पढ़ेंगे हिंदी प्रगतिवादी कविता। तो सर्वप्रथम प्रगति शब्द का अर्थ है आगे बढ़ना, किंतु हिंदी में प्रगतिवादी शब्द का प्रयोग इस अर्थ में नहीं होता। जो विचारधारा राजनीतिक राजनीति क्षेत्र में साम्यवाद या मार्क्सवाद कहलाती है, वही साहित्यिक क्षेत्र में प्रगतिवाद के नाम से जानी जाती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि साम्यवादी विचारधारा के अनुरूप लिखी गई कविता प्रगतिवादी कविता है। साम्यवादी विचारधारा के आधार पर समाज को दो वर्गों में बांटा गया है, शोषक वर्ग और शोषित वर्ग। कितनी विचारधाराओं में? दो, शोषक वर्ग और शोषित वर्ग। शोषक वर्ग शोषक वर्ग के अंतर्गत वे पूंजीपति, मिल मालिक, उद्योगपति और जमींदार आते हैं जो गरीबों और मजदूरों का शोषण करते हैं। और शोषित वर्ग शोषित वर्ग के अंतर्गत गरीब, मजदूर, किसान और श्रमिक आते हैं जिनका शोषण किया जाता है। साम्यवादी विचार समाज, विचारक समाज में समानता स्थापित करना चाहते हैं और यह चाहते हैं कि शोषण की प्रक्रिया जो है वो बंद हो। इसलिए प्रगतिवादी कवियों, कविता भी शोषण का विरोध करती है। हिंदी प्रगतिवादी कविता। हिंदी काव्य में प्रगतिवाद का प्रारंभ सन 1936 ईस्वी में हुआ। 1936 से 1943 ईस्वी तक की कविता प्रगतिवादी कविता है। हिंदी साहित्य के वे कवि जिन्होंने साम्यवादी विचारधारा से प्रभावित होकर काव्य रचना की प्रगतिवादी कवि कहलाए। इनमें प्रमुख हैं केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन, रामविलास शर्मा, शिवमंगल सिंह सुमन, रांगेय राघव, त्रिलोचन शास्त्री। इसके अलावा भी हैं सुमित्रा नंदन पंत, निराला, रामधारी सिंह दिनकर, नरेंद्र शर्मा आदि की रचनाएं भी प्रगतिवादी, इनकी रचनाओं में भी प्रगतिवादी तत्व उपलब्ध हैं। अब अपन पढ़ेंगे प्रगतिवादी काव्य की प्रवृत्तियाँ। प्रगतिवाद की जो विशेषताएं हैं उनके बारे में अब अपन विचार करेंगे। तो उसमें सर्वप्रथम आता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें साम्यवादी विचारधारा थी, शोषित और शोषक, शोषित वर्ग और शोषक वर्ग, तो शोषितों के प्रति दीनता का चित्रण। प्रगतिवादी कविता का मूल केंद्र शोषक की चक्की में पिसने वाला किसान, मजदूर, पीड़ित की दशा का प्रगतिवाद कवि ने सहानुभूतिपूर्ण कारुणिक चित्रण किया है।
प्रगतिवादी कवि ने शोषित और शोषक का तुलनात्मक चित्र उपस्थित करके समाज में विषमता का उद्घाटन किया। दिनकर के शब्दों में, स्वान को मिलता दूध वस्त्र, भूखे बालक अकुलाते हैं, माँ की छाती से चिपक टिटुर, जाड़े की रात बिताते हैं। बहुत ही सुंदर पंक्तियाँ इसमें शोषितों के लिए लिखी उन्होंने। फिर दूसरी विशेषता है शोषक वर्ग के प्रति घृणा। प्रगतिवादी काव्य में शोषक वर्ग, जो कि स्वार्थी, अन्यायी, निर्दयी और कपटी कहा गया है, शोषक वर्ग के अंतर्गत व्यापारियों, जमींदारों, उद्योगपतियों को लिया गया है। ये लोग स्वार्थ सिद्धि के लिए पूंजीवादी व्यवस्था बनाए रखना चाहते हैं और जब तक पूंजीवादी व्यवस्था बनी रहेगी तब तक शोषण का अंत असंभव है। प्रगतिवादी अब इस व्यवस्था को भंग कर देना चाहते हैं अपने काव्य के द्वारा। नंबर तीन, धर्म और ईश्वर के प्रति अनास्था। प्रगतिवादी कवि धर्म और ईश्वर में अविश्वास रखते हैं, यानी कि उन्हें ईश्वर और धर्म में विश्वास नहीं है। वह इन्हें शोषण का हथियार मानते हैं। मतलब प्रगतिवादी कवियों का मानना है कि ईश्वर और धर्म इनमें इनके इनको फैलाकर व्यक्ति अपनी जो इनको अपने हथियार के रूप में काम में लेता है। फिर है क्रांति की भावना। सामाजिक समता के लिए मार्क्सवाद में क्रांति का समर्थन किया गया है। प्रगतिवादी कवियों ने भी प्राचीन परंपराओं का समूल विनाश क्रांति के द्वारा ही संभव माना है। वह चाहता है कि पूंजीपति के गवन गगनचुंबी महल, यानी कि जो आसमान को छूने वाले महल हैं, भूमि साथ हो जाएं और सबको न्याय मिल सके। प्रगतिवादी कवि ने हिंसा को उचित ठहराया है। नारी चित्रण। प्रगतिवादी कवि ने नारी का यथार्थ चित्रण किया है। वह न तो कल्पना लोक की परी है और न ही सौंदर्य एवं उदात्त वृत्तियों की पराकाष्ठा, अपितु वह इसी लोक की मानवी है जो दिन रात पुरुष के साथ आर्थिक और सामाजिक विषमताओं को झेलती है। निराला ने तोड़ती हुई पत्थर तोड़ती हुई नारी का चित्रण किया है। वह तोड़ती पत्थर देखा उसे मैंने इलाहाबाद के पथ पर, गुरु हथौड़ा हाथ करती बार बार प्रहार, सामने तरु मलिका अट्टालिकाएं प्रकार। ये निराला जी की कविताएं हैं जो तोड़ती पत्थर से ली गई है। फिर है सामाजिक जीवन का यथार्थ चित्रण। प्रगतिवादी कवियों की एक प्रमुख विशेषता है यथार्थ के धरातल पर उतरकर काव्य की रचना करना। जो प्रगतिवादी कवि हैं वो यथार्थ को अपनी कविताओं में उकेरना चाहते हैं।
अर्थात उनकी रचना कल्पना और रंगमंच की नहीं है, वो यथार्थ के प्रति आपको इंगित करना चाहते हैं, समाज को इंगित करना चाहते हैं। प्रगतिवादी कविता ने काव्य के भिन्न वर्ग का चित्रण किया है। जीवन में व्याप्त विषाद, भूख, गरीबी, बेरोजगारी और कठिनाई का यथार्थ चित्रण प्रगतिवादी साहित्य में उपलब्ध है। यानी कि इन्हीं सभी चीज़ों को प्रगतिवादी कवि ने अपना विषय बनाया है। किसको? भूख, गरीबी, विषाद, बेरोजगारी, कठिनाइयाँ, इन्हीं सबको लेके उन्होंने अपनी कविताएँ रची हैं, अपने गद्य लिखे हैं। फिर है शैलीगत विशेषताएँ। प्रगतिवादी कवि की भाषा सरल है, यानी कि जो प्रगतिवादी कवि हैं उन्होंने ऐसी भाषा का प्रयोग किया है जो सभी को समझ में आ सके। शैली उनकी अलंकार विहीन है और मुक्तक छंद का प्रयोग भी इन्होंने किया है। उसमें कहीं बनावट नहीं, वह आम आदमी की भाषा है। जैसे कि पंत जी लिखते हैं, सुमित्रा नंदन पंत जी की इन पंक्तियों में हम देख सकते हैं, तुम बहन कर सको जनमन में मेरे विचार, वाणी मेरी चाहिए तुम्हें क्या अलंकार। बहुत ही सुंदर पंक्तियाँ ये सुमित्रानंदन पंत जी द्वारा लिखित हैं। यद्यपि प्रगतिवादी काव्य में सामाजिक विषमता को उजागर करने का महत्वपूर्ण प्रयास किया, तथापि गांधी और बुद्ध के देश में हिंसा और क्रांति की बात किसी के गले से नीचे नहीं उतरती, इसलिए प्रगतिवादी काव्य की आयु कम रही। फिर भी इन कवियों के योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। प्रगतिवाद की आयु मतलब जो समय था वो काफ़ी कम रहा, लेकिन हिंदी साहित्य में इसके योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। प्रगतिवाद के जो प्रमुख कवि हैं और उनके काव्य वो इस प्रकार हैं। सर्वप्रथम नागार्जुन। नागार्जुन ने जो नागार्जुन के काव्य हैं युगधारा, ये उनकी रचनाएँ हैं, उनकी कविता है पंखों वाले प्रेत, रतिनाथ की चाची चाची उनका उपन्यास है जो कि काफ़ी चर्चित रहा, वरुण के बेटे आदि, ये सभी उनकी काव्य हैं। किसके? नागार्जुन के। अब फिर हैं केदारनाथ अग्रवाल जो कि इस काल में बहुत प्रसिद्ध हुए। उनका है पांचा सॉरी उनका है फूल नहीं रंग बोलते हैं, अपूर्वा, समय समय पर, युग की गंगा, ये सभी हैं केदारनाथ जी अग्रवाल की। फिर है शिवमंगल सिंह सुमन, उन्होंने हिल्लोल, वाणी की व्यथा, जीवन के गान, प्रलय सजन, विश्वास बढ़ता गया आदि रचनाओं की रचना की। फिर हैं त्रिलोचन जी। त्रिलोचन जी ने धरती, मिट्टी की बारात, मैं उस जनपद का कवि हूँ, ये प्रमुख रचनाएँ जो कि प्रसिद्ध हुई, इन सब की रचना की। फिर है रांगेय राघव जी, इन्होंने अजय खंडर, मेधावी, पांचाली, दीपक की राह, इन सभी रचनाओं की रचना की। तो इस प्रकार बच्चों अपन ने प्रगतिवादी काव्य।